राम राम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे और बहुत खुश होंगे। तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jaat family vlogs में। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत दिन के बाद व्लॉग लेके आ रही हूँ। कई दिन के बाद व्लॉग शूट किया है मैंने एंड उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को व्लॉग शायद पसंद आएगा। तो आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बथुए के रायते की रेसिपी, क्योंकि मैंने लास्ट व्लॉग में बथुए का रायता दिखाया था, नाश्ते में बनाया था। तो तो मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप प्लीज़ दी बथुए के रायते की रेसिपी शेयर कीजिए। तो मैंने सोचा कि आज जब सुबह सुबह रायता बन ही रहा है तो क्यों ना आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर कर दी जाए। और आज के व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ मैं सुबह पाँच बजे से, और मैं सुबह सुबह पाँच बजे उठते ही बैठ गई हूँ बथुआ छांटने के लिए। एंड इतनी स्पीड में बथुआ नहीं छांट रही हूँ मैं, <laughs> ये मैंने स्पीड एक्सटेंड कर रखी है। बट मुझे लगता है कि हरे साग में पूरा जो भी सरसों, मेथी, पालक, बथुआ, इसका जो साग होता है उसमें सबसे इजी बथुआ है छांटने के लिए। मेरे को सबसे आसान बथुआ छांटने लगता है और मेथी लगती है, सरसों भी हो ही जाता है, बट पालक का तो बहुत बड़ी मगजमारी या बहुत ज़्यादा सिरदर्दी लगती है मेरे को छांटने में। और आज के नाश्ते में मैं सिर्फ बथुए का रायता रोटी बनाऊंगी, क्योंकि बच्चों ने भी मना कर दिया था सब्ज़ी बनाने के लिए कि नहीं चाहिए रायते के साथ सब्ज़ी, एंड हस्बैंड ने भी मना कर दिया था मेरे कि सब्ज़ी रहने देना, सिर्फ रायता ही दे देना लंच में, क्योंकि आजकल ठंड होने लगी है तो दोपहर तक दही या लस्सी खट्टी होती नहीं है। तो आज हम ब्रेकफास्ट में खाएंगे बथुआ दही और गुड़ रोटी के साथ। एंड यहाँ मेरा बथुआ छट गया है, एक एक पत्ता मैंने अलग अलग कर लिया और मैं बथुए की दो जूटी लाई थी, एक जूटी मैंने छांट के साफ़ कर ली है जिसका मैं रायता बनाऊंगी, और दूसरी जूटी मैंने ऐसे ही बचा के रखी हुई है, इसको बाद में साफ़ करूंगी। देखती हूँ इसका क्या बनेगा, रोटी बनेगी या रायता बनेगा या साग में डलेगा, जैसा भी होगा आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो अभी मैं बर्तन ला के कोई और उसमें इसको डाल लेती हूँ। तो ये मैं बकेट ले आई किचन में से एंड मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये बकेट मेरी किचन की ही है, सब्जी सब्जी वब्जी धोने के लिए मैं यूज़ करती हूँ इसको, सब्जी फ्रूट्स या साग वाग होता है तो बहुत इजीली इसमें धुल जाता है। तो चलिए अब चलते अपने किचन की तरफ। तो ये देखिए, वैसे तो आप लोगों ने मेरा किचन बहुत बार देख रखा है, लेकिन ये सुबह पाँच बजे का सीन है मेरे किचन का एंड बर्तन पड़े हैं मेरे सिंक में क्योंकि मैंने रात को नहीं किए थे। और यहाँ मैं सबसे पहले बाल्टी लगा देती हूँ भरने के लिए आरओ से, क्योंकि खाना बनाने के लिए पानी चाहिए होता है तो बार बार आरओ से लेना पॉसिबल नहीं होता है। एंड उसके बाद मेरा डेली का काम है कि पानी जैसी बाल्टी में हो जाता है मैं केटली भर के लगा देती हूँ गर्म पानी के लिए, क्योंकि सर्दियाँ आ चुकी हैं तो बच्चों को पीने के लिए भी चाहिए। एंड सर्दी हो या गर्मी, मेरे हस्बैंड उठते ही गर्म पानी पीते हैं तो मैं गर्म पानी करके रखती हूँ। और आटा गूंदने के लिए या सब्ज़ी के लिए भी मैं गर्म पानी ही यूज़ करती हूँ। और उसके बाद फिर मैं अपना किचन साफ़ कर लेती हूँ अच्छे से।
वैसे तो रात को हो ही जाता है, लेकिन फिर भी सुबह उठ के एक बार दोबारा मैं गैस चलाने से पहले सारा सब कुछ क्लीन कर लेती हूँ वापस से फटाफट। उसके बाद ही मैं गैस चलाती हूँ या उसके बाद ही मैं नाश्ता बनाने लगती हूँ। तो इसको फटाफट से साफ़ करने के बाद मैं नाश्ता बनाऊँगी। और जैसा कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि आज मैं नाश्ते में बनाऊँगी बथुए का रायता। और बर्तनों का मैं देखूँगी कि बच्चों को छोड़ के आने के बाद साफ़ करूँगी या नाश्ता बना के बच्चों को, बच्चे जब नाश्ता करेंगे तो मैं साफ़ कर लूँगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मैं रात को बिज़ी होती हूँ तो रात को मैं बर्तन साफ़ नहीं करती हूँ। एंड बर्तनों के लिए मैंने मेड नहीं लगा रखी है, मेरी मेड सिर्फ मॉपिंग स्वीपिंग करती है, झाड़ू पोछा करती है, बाकी बर्तन वर्तन और किचन अपना मैं खुद ही देखती हूँ। मैं मेड से नहीं कराती हूँ क्योंकि मेरे को मेड के बर्तन साफ़ करे हुए पसंद नहीं आते हैं बिल्कुल भी। वो साबुन छोड़ देती हैं, कभी जूठा छोड़ देती हैं, कभी चिकना छोड़ देती हैं, तो मेरे को नहीं पसंद आते मेड के बर्तन साफ़ किए हुए, तो बर्तन मैं खुद ही करती हूँ। तो ये मेरा किचन हो चुका है साफ़ एंड अभी जो टोकरी में बर्तन रखे हैं मैं फटाफट से उनको लगा दूँगी। और बर्तन मतलब मैं ये सोचती हूँ कि ऑलमोस्ट मॉर्निंग में ही अपना सारा काम फिनिश कर लूँ ताकि बच्चे स्कूल जाने के बाद और हस्बैंड ऑफिस जाने के बाद मेरा ज़्यादा काम ना रह जाए। तो मैं सुबह थोड़ा सा जल्दी उठना प्रेफर करती हूँ कि सुबह अपना आधा घंटा पंद्रह मिनट पहले जल्दी उठ के और अपना काम सुबह सुबह निपटा लिया जाए, क्योंकि उसके बाद मेरा काम करने का मन भी नहीं करता है। जैसे मेरे हस्बैंड ऑफिस गए, मेरा कोई काम करने का मन नहीं करता, <laughs> जब पड़ा है वो पड़ा है और हो गया वो हो गया। मेरे साथ ज़्यादातर ऐसे ही होता है। और फ्राइंग पैन मैं अंदर नहीं रख रही हूँ क्योंकि मेरे को भी चाय बनानी है तो इसलिए। और ये जो कुकर आप गैस पे देख रहे हो, इसमें रात को खुशी ने चावल बनाए थे, बच्ची है खैर खाना भी इन्होंने अपने आप ही डाल के खाया था, तो कुकर खाली नहीं किया था, तो मैंने बोल दिया था कि ठीक है कोई बात नहीं, ऐसे ही बंद करके रख दो। तो मेरे बर्तन भी लग चुके हैं, अब मैं चढ़ा रही हूँ बथुआ बॉईल होने के लिए। और ये बथुआ मैंने तीन चार बार बहुत अच्छे तरीके से धो लिया था। इसको आप लोग भी जब अगर रायता बनाएं या साग बनाएं तो इसको कई बार धोएं, क्योंकि एक तो इसमें दवाइयाँ होती हैं, दवाइयाँ छिड़की जाती हैं, क्योंकि बथुआ ऑलमोस्ट हमारे यहाँ तो ये होता है कि जैसे गेहूँ बोते हैं तो गेहूँ में ही डाल देते हैं तो उसमें हो जाता है, और इसमें रेत मिट्टी भी होता है, तो बहुत अच्छे से धो के ही इसको बनाना चाहिए, नहीं तो किरकिराहट आता है इसमें। तो बथुआ मेरा उबल चुका है और अब मैं बनाऊंगी अपनी चाय, क्योंकि तब तक बथुआ भी ठंडा हो जाएगा, मेरी चाय बनेगी और चाय पीऊँगी तब तक। तो फिर फटाफट से फिर मैं डायरेक्ट बस ब्रेकफास्ट में ही लग जाऊंगी, उसके बाद कोई और काम नहीं रह जाएगा मेरा ब्रेकफास्ट के अलावा।
और अब मैं अदरक डाल रही हूँ चाय में। एंड जैसे कि आप लोगों को पता है कि गर्मी हो या सर्दी में बिना अदरक की चाय नहीं पीती हूँ, मुझे अच्छी नहीं लगती है बिना अदरक की चाय। तो जब तक मेरी चाय बन रही है मैं आप लोगों को तब तक कुछ दिखा देती हूँ। ये है मैट जो मैं अब लेके आई हूँ। वैसे तो ये डाइनिंग टेबल मैट है, लेकिन मैं किचन के लिए लेके आई हूँ क्योंकि मेरे पास डाइनिंग टेबल नहीं नहीं है। और जैसा कि आप लोगों ने देखा भी है मेरी कई वीडियोस में कि मैं गैस के पास में मैट बिछा के रखती हूँ, तो जो मैंने ग्रोफर्स से मंगाए थे वो सरकते हैं। जब मैं बेलन चकले पे रोटी बनाती हूँ तो वो सरकते हैं और उसके साथ साथ चकला भी सरकता है, तो इसलिए ये रबड़ के मैट थे और ये सर बिल्कुल मतलब एक तरीके से फ़िक्स हो जाते हैं, तो इसलिए मैं ये लेके आई हूँ। नीचे ये बिछा के ऊपर वो जो ब्लू ऑरेंज वाले मेरे मैट हैं वो बिछा के मैं रोटी सेक सकती हूँ। तो आ जाइए आप लोग भी चाय पी लीजिए, मेरी चाय बिल्कुल रेडी है। एंड अब चाय पीने के बाद ये बथुआ भी ठंडा हो गया है, इसको मैं इस तरीके के स्ट्रेनर में डाल के रख दूंगी ताकि जो थोड़ा बहुत गर्म है वो बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाए। एंड उसके लिए मैं इसमें डाल दूंगी एक गिलास ठंडा पानी ऊपर से, ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए, क्योंकि सुबह सुबह का टाइम बहुत कंजस्टेड होता है और फटाफट फटाफट सारा काम निपटाना होता है। तो जब तक मेरा रायता ठंडा होगा तब तक मैं आटा गूंद लूँगी। ये मेरा फूड प्रोसेसर है और मैं आटा इसी में गूंदती हूँ क्योंकि मैं हाथ से आटा नहीं गूंद सकती हूँ, मुझे थोड़ा प्रॉब्लम है। तो इस वजह से एक तो अभी काफ़ी टाइम से मेरे हाथ में भी दर्द चल रहा है और वैसे भी मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम है, मैं हाथ से आटा नहीं गूंद सकती हूँ, तो इसलिए मैं फूड प्रोसेसर में ही आटा गूंदती हूँ। एंड ये फूड प्रोसेसर मेरा बहुत पुराना है, शादी के टाइम का फूड प्रोसेसर है ये। एंड इसमें बहुत अच्छा आटा गूंद जाता है, मतलब जैसा हम हाथ से गूंदते हैं उसी तरीके का आटा इसमें गूंद जाता है बहुत अच्छे से। इसमें बस थोड़ा सा आइडिया चाहिए होता है कि आपको कितना पानी डालना है और कितना आटा लेना है, बस उतना ही आइडिया चाहिए होता है, बाकी बहुत अच्छा आटा गूंद जाता है। मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगी निकाल के कि जैसा हम हाथ से गूंदते हैं उसी तरीके का अच्छा आटा गूंदता है। तो मिक्सी मैंने वापस रख दी। मैं अपना सारा सामान ना साथ साथ जो निकालती हूँ वो साथ साथ वापस रख देती हूँ ताकि बाद में समेटने की दिक्कत ना रहे, क्योंकि जिस दिन थोड़ा लेट हो जाती हूँ और सामान बाहर छोड़ देती हूँ ना, उस दिन बाद में समेटना मेरे लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो जाती है। मुझे समझ में नहीं आता कि मैं कौन सा काम कहाँ से शुरू करूँ। तो इसलिए मैं प्रेफर करती हूँ कि हाँ भाई जो सामान निकाला है उसको साथ साथ वापस रखते जाओ ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो इसमें मैं घी का हाथ लगा के और इस तरीके से थोड़ी सी लोच मार लूँगी, बिल्कुल दो चार ही मारनी है ताकि ये आटा थोड़ा सा सेट हो जाए बस।
और चिकना हाथ लगा दूंगी मैं इसमें, ताकि इसमें पपड़ी ना आए और ये आटा सूखे ना। तो ये आप देखो बहुत अच्छा स्मूथ आटा गूंद के रेडी हुआ है। और आटा मैंने रेस्ट करने के लिए रख दिया है, थोड़ा सा आटा आ, सेट हो जाएगा, उसके बाद रोटियां सेकूंगी। तब तक मैं रायता बना लेती हूँ। और रायता बनाने के लिए मैंने ले ली है दही और मैं जग में ही रायता बनाऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा रायता बनना नहीं है, तो मैं जग में ही बना लूँगी। और इस तरीके की हाथ की जो रई होती है, इसको झेरनी बोलते हैं, इससे उसको रफड़ लूँगी। दही को प्रॉपर लस्सी नहीं बनानी है मैंने, क्योंकि अगर प्रॉपर लस्सी ब्लेंडर से करी तो घी आ जाएगा इसमें। और इसके लिए मैंने लिया छोटा सा अदरक का टुकड़ा, एक लहसुन और एक हरी मिर्च, और इनको मैं अच्छे से कूट लूँगी। तो पहले मैंने अदरक कूटी है, सबसे पहले अदरक कूटी है, फिर लहसुन कूटा है बहुत अच्छे से बारीक बारीक, क्योंकि अगर लहसुन अदरक थोड़ा सा भी मोटा मोटा रह जाता है तो बच्चे नहीं खाते हैं, अगर दांत के नीचे आता है तो। इसका फ्लेवर वैसे रायते में बहुत टेस्टी लगता है, आप लोग एक बना के ज़रूर देखिएगा। अगर लहसुन प्याज नहीं डाल, हाँ लहसुन और अदरक आप रायते में नहीं डालते हैं तो प्लीज़ डाल के और बना के देखिएगा, बहुत यमी टेस्ट आता है, बहुत टेस्टी लगता है। एंड सर्दियों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, बच्चों को ठंड नहीं लगती है जल्दी से कच्चा लहसुन खाने से, बड़ों को भी नहीं लगती है। कच्चा लहसुन वैसे भी हेल्थ के लिए अच्छा होता है, खाना चाहिए, बीपी वालों को भी खाना चाहिए। जिसको बी बीपी का प्रॉब्लम है उसको सुबह उठ के खाली पेट एक कच्चा लहसुन खाना ही चाहिए। एंड मैंने ये राय बथुआ निचोड़ लिया था, बहुत अच्छे से इसका पानी निचोड़ लेना है टाइट हाथ से। मैंने बथुआ डाल लिया है और इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी काली मिर्च, नमक बस, और इसमें मैं कुछ नहीं डालूंगी। लास्ट में डालूंगी भुना हुआ जीरा, इसको क्रश कर लूँगी हाथ से। और ये देखिए मेरा रायता बिल्कुल बन के रेडी है। अब लास्ट में इसमें डाल दूंगी मैं कटा हुआ हरा धनिया, मैंने ये काट के धो के रखा हुआ था, तो इसको मैं मिक्स कर लूँगी अच्छे से। एंड मेरे को ये थोड़ा सा लग रहा था कि जो जग है वो छोटा पड़ रहा है और उसमें से हो सकता है गिर जाए, क्योंकि सुबह का मेरा ब्रेकफास्ट बच्चे ही डालते हैं, बच्चे ही पैक करते हैं अपना। मैंने आदत डाल रखी है बच्चों को अपना लंच पैक करने की, अपना ब्रेकफास्ट लेके खाने की। मैं सिर्फ बनाने का काम करती हूँ। बहुत ज़्यादा लेट होते हैं तो मैं डाल के दे देती हूँ, अदरवाइज़ मेरे बच्चे खुद ही करते हैं। मैंने हैबिट डाली हुई है बच्चों को। तो अब मैं बना रही हूँ नाश्ते की रोटियाँ। एंड हाँ, मेरे एक व्लॉग में किसी ने ना मेरे तवे पे चार पांच रोटी इकट्ठी पड़ी देखी थी, तो मुझे पूछा था उन्होंने कमेंट करके कि आप इतनी रोटियाँ एक साथ कैसे बनाते हो, तो मुझे भी ये चीज़ देखनी है, आप प्लीज़ बताइए। तो मैं आज वही चीज़ आप लोगों को दिखा रही हूँ, बहुत डिटेलिंग में नहीं दिखा पाऊँगी क्यों, बस पर दिखा देती हूँ क्योंकि बहुत सुबह सुबह का टाइम कंजस्टेड होता है, डिटेलिंग में इतना सब कुछ दिखाना पॉसिबल नहीं है। तो इस तरीके से एक रोटी जब दोनों साइड से सिक जाती है तो उसके नीचे दूसरी रोटी मैं डाल देती हूँ। <clears throat> और पलट के उसको सेकती रहती हूँ। जब दूसरी रोटी भी दोनों साइड से सिक जाएगी तो तीसरी रोटी डाल दूँगी और वो दोनों रोटियाँ उस तीसरी रोटी के ऊपर डाल दूँगी। इसी तरीके से फिर से दोनों रोटी, दोनों साइड से उसको सेक के फिर चौथी रोटी, इस तरीके से हम सात से आठ रोटियाँ सेक सकते हैं। एंड मॉर्निंग में मेरी छः रोटियाँ बनती हैं बच्चों की, तो इसीलिए मैं इसी तरीके से सेक लेती हूँ। ये टाइम भी बचाती है एंड जल्दी भी बन जाती है। और इसमें जब आप गैस पे सेकते हैं तो ऊपर से उठा के रोटी नहीं सेकनी होती है, नीचे नीचे से निकाल के एक एक रोटी सेकनी होती है। एंड यहाँ मैं बच्चों को स्कूल छोड़ के आ चुकी हूँ और मैं आई थी तो मेरे हस्बैंड उठे हुए थे ऑफिस के लिए रेडी होने के लिए, तो मैंने सोचा कि वो रेडी हो रहे हैं तब तक मैं फटाफट फटाफट बर्तन मांज लेती हूँ, आप लोगों से बाद में इकट्ठा ही मिल लूँगी <laughs> इकट्ठा ही मिल लूँगी। तो मैं फटाफट से बर्तन साफ़ करने लग गई हूँ आते ही। सुबह सुबह तो बस रेल बनी रहती है काम में, इतना काम होता है। और सुबह सुबह मेरी यही नीयत रहती है कि फटाफट बस जितना निपटाया जाए फटाफट फटाफट निपटा लो, क्योंकि मैं एक बार बैठ गई तो बस बैठ गई, उसके बाद फिर मेरा काम नहीं होता है। तो इसलिए मैं फटाफट फटाफट बर्तन साफ़ करने लग गई थी। और मैं सारे बर्तन एक साथ मांज के स्लैब पे नहीं रखती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गंद मच जाती है। फिर मैं थोड़े से बर्तन मांजती हूँ, उनको धो लेती हूँ, फिर थोड़े से मांजती हूँ, फिर धो लेती हूँ। एक तो सारे बर्तन इकट्ठे मांज के रखने से ना आ, साबुन भी जम जाता है उसमें। एक्चुअली मैं लिक्विड लिक्विड वाला वो यूज़ करती हूँ डिश वॉशर, बट वो भी जम जाता है बर्तनों में, तो वो अच्छे से निकल नहीं पाता इसलिए। और मेरे किचन में गर्म पानी भी नहीं है, ठंडा पानी है, तो सर्दियों में तो वैसे ही ठंडा पानी मॉर्निंग में इतना ठंडा होता है कि बर्फ़ जैसा होता है, हाथ नहीं लगाया जाता। अभी से बहुत ठंडा पानी आ रहा है।
तो बर्तन मेरे साफ़ हो गए हैं। अब मैं अपना जो कॉर्नर है इसमें मैं अपना लिक्विड विम, हैंड वॉश और ड्रेनेक्स वो सब रखती हूँ। इसके पीछे थोड़ी सी जो जगह बचती है उसमें अपनी क्लीनिंग ब्रशेज़ रख देती हूँ। तो ये है कि वो बहुत फैला फैला नहीं रहता क्योंकि मेरे सिंक के नीचे जगह नहीं है रखने की, इसलिए मैं यहाँ ऊपर ही रख देती हूँ। एंड मैं साथ साथ सारी स्पेस को क्लीन कर देती हूँ अपना डिश वॉशर डाल के और ब्रश के साथ रगड़ दे रगड़ के साफ़ कर देती हूँ। मैं बाद के लिए नहीं छोड़ती हूँ, डेली का डेली करती हूँ, क्योंकि नहीं तो फिर पानी जम जाता है और पानी के दाग हो जाते हैं। और पानी में जो थोड़ी बहुत मिट्टी आती है, मिट्टी तो कहीं ना कहीं आती ही है पानी में, जितना फ़िल्टर कर लो पानी को, लेकिन थोड़ी बहुत मिट्टी होती ही है जो टंकी में से पानी आता है उसमें, तो वो मिट्टी भी जम जाती है साइडों पे और पूरा चिक चिक हो जाता है, तो वो अच्छा नहीं लगता है। जो चिकना चिकना सा हो जाता है वो अच्छा नहीं लगता है। और एक दिन पूरा क्लीन करने बैठो तो उसमें बहुत मेहनत लगती है, बहुत रगड़ना पड़ता है। इसलिए मैं अपना साथ साथ जूने वगैरह और सारा आसपास का एरिया सब एक साथ साफ़ करके, बर्तन साफ़ करने के बाद धो धा के सब रख देती हूँ। जो मेरी ब्रशेज़ हैं क्लीनिंग की, चाहे वो गैस साफ़ करने की हैं, चाहे आस ये सिंक साफ़ करने की है, सारी धो के रख देती हूँ। और ये सब आसपास का एरिया साफ़ करने के बाद मैं अपना सिंक भी साथ साथ मांज देती हूँ, क्योंकि मैं सिंक भी बाद के लिए नहीं छोड़ती हूँ, क्योंकि देखो बात तो बाद होती है, बाद कभी भी नहीं आती है, बात तो बाद ही होके रह जाती है, इसलिए मैं बाद के लिए कोई काम नहीं छोड़ती हूँ। जो होता है अपना जितना होता है साथ साथ कर लेती हूँ। तो सिंक को भी चाहे मेरे बर्तन दो बार मजे, तीन बार मजे, दिन में जितने बार भी बर्तन मजते हैं उतने बार मैं सिंक मांज देती हूँ, क्योंकि बर्तन सिंक में गंदा पानी जाता है, बर्तनों का सब्जी वगैरह जो बचता है वो जाता है सिंक में, जिससे जर्म्स पैदा होते हैं। और फिर हम दोबारा जब बर्तन सिंक में रखेंगे तो वो जर्म्स उन बर्तनों को पकड़ेंगे, जिससे बीमारियां हो सकती हैं। इसलिए मैं सिंक को भी गंदा नहीं छोड़ती हूँ। एंड किचन जितना ज़्यादा साफ़ होता है किचन में उतना ही काम करने का मज़ा आता है, तो इसलिए किचन को हमेशा साफ़ सुथरा ही रखना चाहिए ताकि देखने से भी अच्छा लगे और काम करने का भी मन लगे किचन में। किचन बहुत ज़रूरी है, किचन की क्लीनिंग और किचन को साफ़ सुथरा रखना, तो मैं सब कुछ इसीलिए साथ साथ कर लेती हूँ। राम राम जी, कैसे हैं आप सब? तो मेरा काम ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, जो मेरे हिस्से का काम है वो ख़त्म हो गया है। मेरा सिर्फ नहा के और ब्रेकफास्ट करना बाकी है। बाकी जो साफ़ सफाई का काम है वो मेरी हाउस हेल्पर करेगी आके। बाकी जो डस्टिंग वस्टिंग था या जो मेरे हिस्से का काम था वो मैं फिनिश कर चुकी हूँ। तो एक्चुअली आप लोगों को ना मुझे कुछ दिखाना था, मैं यार इतना परेशान हो गई हूँ। अगर किसी के पास इस चीज़ का सॉल्यूशन हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और नहाने के बाद मैं आपको नहीं दिखा सकती थी क्योंकि मुझे बहुत घिन आती है। तो मैंने सोचा चलिए, क्योंकि आज मुझे हेयर वॉश भी करना था, तो मैंने सोचा चलिए नहाने से पहले आप लोगों को दिखा देती हूँ। एंड दो तीन दिन से मेरे फ़ोन में पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ रही है, आ, इतना ज़्यादा फोकस आ रहा है जैसे तो सूरज मेरे ही रूम में आके <laughs> निकल गया है। कल कल वाली आई थिंक कल या परसों वाली वीडियो में भी इसी तरीके से था, पीछे बहुत ज़्यादा रोशनी आ रही थी और आज भी इसी तरीके से है। एंड मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इसकी कौन सी सेटिंग छेड़ दी है बच्चों ने, मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है। तो आप लोग प्लीज़ उस चीज़ को थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। तो चलिए फिर फटाफट से मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ आप लोगों को क्या दिखाने वाली थी। तो ये मेरा वॉशरूम है एंड गेट पे आप देखिए mushroom type and fungus type पता नहीं क्या ही निकल के आता है। पहले ये पूरा यहाँ तक आता था, पूरा ऊपर तक आ जाता था। हमने ओनर को बोला तो उसने इस तरीके से शीट लगवा ली, बट लगवा दी, बट फिर भी ये सब चीज़ें निकल रही हैं। ये देखिए, एंड ये हाल था वॉशरूम में। अब मैं आपको ना किचन का दिखाती हूँ। किचन में भी आ, सेम चीज़ आ गई है और मुझे इतनी घिन आती है पता नहीं। ये देखिए एक सेकेंड, ये देखिए आप, किचन में भी आ गई है। ये मुझे ना हर दूसरे तीसरे दिन हटानी पड़ती है, हर दूसरे तीसरे दिन टिश्यू पेपर से या पॉली बैग से, कैसे भी कैरी बैग से, कैसे भी करके मुझे ये हटाना पड़ता है। हर दूसरे तीसरे दिन ये आ जाता है वॉशरूम में भी एंड इसमें भी। ये देखिए, ये देखिए आप। तो देखा आप लोगों ने बात, पहले सिर्फ वॉशरूम में था और उस चक्कर में हमने वो वॉशरूम यूज़ करना बंद कर दिया, क्योंकि अगर उसमें पानी लगता है तो इतनी ज़्यादा गंदी स्मेल आती है जैसे पता नहीं कि किसी ने बहुत ज़्यादा स्मोक किया है। रूम में भी स्मेल हो जाती है, वॉशरूम में तो आती ही आती है, घुसा नहीं जाता उसकी वजह से। हर दूसरे तीसरे दिन वो झाड़ना पड़ता है। मैं मेड से बोल के उसको साफ़ करवाती हूँ। और अब वो चीज़ किचन में भी आ गई है। मैंने कारपेंटर को, दो तीन कारपेंटर को बुला के दिखा लिया, वो लोग बोलते हैं कि इनकी लकड़ी में कीड़ा है तो ये चेंज ही होगा, बट ओनर बिल्कुल भी नहीं करवाता है, बिल्कुल भी वो ध्यान नहीं दे रहा है। पता नहीं कहाँ से ऐसा ओनर हमें पल्ले पड़ गया। इन सब चीज़ों से ना इतनी घिन आती है, साफ़ करने में भी प्रॉब्लम होती है। वो तो मेरी मेड अच्छी है बेचारी, वो कर देती है, बहुत अच्छी है। जो उसको मैं कुछ भी काम बोलती हूँ तो वो मना नहीं करती है, वो कर देती है। नहीं तो मुझे इन सब चीज़ों से बहुत घिन आती है, वॉमिट आने को हो जाता है। एंड आप विश्वास नहीं करोगे, वॉशरूम में अभी भी घुसा नहीं जाता है। मैं आपको दिखा के लेके आई हूँ, मुझे पता है मैं कैसे <laughs> दिखा के लेके आई हूँ।
बहुत ज़्यादा उसमें स्मेल आती है, बहुत ज़्यादा। एंड किचन में भी ये चीज़ हो रही है तो किचन में भी मुझे बहुत घिन आती है। मैं उसको इस चक्कर में यूज़ कर ही नहीं रही हूँ, वो ड्रॉर मैंने खाली छोड़ रखा है। सिर्फ उसमें जो मेरी एक्स्ट्रा बास्केट्स वगैरह हैं जिनका मुझे बहुत रेयरली यूज़ होता है वो मैंने उसमें रख के छोड़ी हुई है। एंड इतनी घिन आती है, इतनी घिन आती है, लेकिन फिर भी ना यहाँ पे रहना मजबूरी हो रखी है हमारी, क्योंकि हमारा कॉन्ट्रैक्ट बना हुआ है एंड कॉन्ट्रैक्ट जब तक है तो हम शिफ्ट नहीं कर सकते हैं यहाँ से। एंड ओनर को सिर्फ अपने आप से मतलब होता है, अपने लालच से मतलब होता है कि हमें सिर्फ रेंट मिलना चाहिए। एक साल हुआ तो रेंट बढ़ा दो, दस परसेंट रेंट बढ़ा दो, लेकिन काम नहीं करवाना है, बिल्कुल भी नहीं करवाना है। अगर उसको बोलते भी हैं तो आ, सीधा बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड रिप्लाई कर देता है वो कि बहुत छोटा छोटा काम है ये तो आप भी करा सकते हो। तो भाई हमें तो कराना ही पड़ेगा, हमें रहना है। तो अभी आ, उसको बोला था कि पेस्ट कंट्रोल करा दो, बट उसने नहीं कराया, तो अभी हम ही कराएंगे। क्या करें, गेट तो हम चेंज करा नहीं सकते हैं उसका, उसने तो बस वो शीट लगवा के अपना पीछा छुड़ा लिया, बट उसके बाद भी वो चीज़ हो रही है। अगर उससे इन्फेक्शन हो जाता है तो फिर बच्चे तो मेरे ही बीमार होंगे ना, तो हमें तो करवाना ही पड़ेगा वो, आ, कुछ ना कुछ तो सॉल्यूशन करना पड़ेगा। उसने तो जस्ट बोला कि हिट छिड़क दो, हिट से ठीक हो जाएगा। मैंने हिट भी छिड़क के देख लिया, लेकिन उसके अलावा भी अगर आप लोगों में से किसी के पास सजेशन है कि इस फंगस को कैसे ख़त्म कर सकते हैं तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके सजेशंस का इंतज़ार रहेगा। एंड मुझे ना आप लोगों को कुछ दिखाना भी था, मैंने एक चीज़ मंगाई थी तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों की भी ओपिनियन ले ली जाए कि कैसी है। तो मैंने मंगाया था ये ब्रेसलेट, ये मैंने स्नैपडील से मंगाया था, तीन सौ रुपये का मुझे पड़ा है, डिस्काउंट इस पर चल रहा था। तो ये कुछ इस तरीके का है, ये गोल्ड में नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, तीन सौ रुपये में गोल्ड नहीं मिलता है। ये देखिए, ये इस तरीके से है, फिश डिज़ाइन है, इसमें फिश बनी हुई है, शायद देख पा रहे होंगे आप लोग। और ये एडजस्टेबल है, इस तरीके से एडजस्टेबल है ये। एंड ये पहनने के बाद बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है, बहुत ज़्यादा। एक्चुअली मुझे ये लेना था, मेरा बहुत टाइम से मन था कि मैं इस तरीके का ब्रेसलेट लूँ अपने मंगलसूत्र के साथ मैचिंग का। मैं गोल्ड का लेने गई थी, बट वो आ, मतलब बहुत ज़्यादा रेट वो लोग बता रहे थे, क्योंकि गोल्ड का रेट तो आप लोगों को पता ही है कि क्या चल रहा है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो वो वेट वगैरह करके और बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ रहा था, तो फिर मैंने और मेरे हस्बैंड ने डिसाइड किया, क्योंकि जब हम गोल्ड की इस तरीके की कोई चीज़ लेते हैं तो ये जो काला मोती है इसका भी वेट वो लोग साथ में जोड़ते हैं, लेकिन जब हम इस तरीके की चीज़ को वापस देते हैं तो वो ये मोती हटा के सिर्फ गोल्ड का वेट करते हैं।
इस वजह से हम लोगों ने डिसाइड किया कि हम ये नहीं लेंगे और इसकी जगह मैं ये चूड़ियाँ लेके आ गई थी, क्योंकि चूड़ियों का जो एक चूड़ी का रेट और एक ब्रेसलेट का रेट बिल्कुल हमें सेम पड़ रहा था, बहुत थोड़ा सा उन्नीस बीस का फ़र्क था। तो मैं ये दो चूड़ियाँ लेके आ गई थी जो मैं पहन के रखती हूँ। ये एटलीस्ट ये है कि अगर कल को हमें चेंज करानी भी पड़ती है तो ये वापस जितने की आई थी, मतलब जिस रेट में आई थी उसी रेट में ये वापस चली जाएंगी, क्योंकि हॉलमार्क की हैं। और इसमें हमें दाना काट के वेट कराना पड़ता है इसका, इसलिए हमने ये गोल्ड में नहीं लिया था। और ये डेली यूज़ में ये पहना भी नहीं जाता है, चाहे गोल्ड का हो चाहे आर्टिफिशियल हो, आप इसको डेली यूज़ में नहीं पहन सकते हैं, क्योंकि इसकी जो चेन होती है वो बहुत थिन होती है एंड वो टूटने का डर रहता है। काम वाम करते हैं ये चीज़ अटक जाए या ये अटक जाए, कहीं से भी किसी भी तरीके से अगर अटक जाएगा तो ये खटाक करके टूट जाएगा। तो इसलिए डेली वेयर में तो इसको आ, नहीं पहन पाते हैं। ऐसा लगा मैं पहन के दिखाती हूँ आप लोगों को, हालांकि मेरे हाथ में लूज़ है थोड़ा सा, बट मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये देखिए हल्का सा लूज़ है, बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं है, इतना होना भी चाहिए, चूड़ी भी इतनी लूज़ होती है। ये देखिए, तो ये कैसा लगा मुझे बताइएगा ज़रूर। पहनने के बाद मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये ब्रेसलेट कैसा लगा आप लोगों को। बट इसमें भी ना एक छोटी सी डिसअपॉइंटमेंट हुई है मुझे। ब्रेसलेट में कोई कमी नहीं है, ब्रेसलेट बहुत प्यारा है, बहुत सुंदर है, बहुत आ, मतलब फाइन फिनिशिंग है इसकी। बट इसमें डिसअपॉइंटमेंट क्या हुई है कि ये सिर्फ एक आ, जो जिप लॉक पाउच टाइप छोटा सा पाउच आता है पेस्टिंग वाला, ये उसमें पैक करके दिया था। इसका कोई बॉक्स नहीं है, इसकी कोई डब्बी नहीं है, ये बाकी किसी चीज़ में रैप नहीं था। ये जस्ट उस जिप लॉक पाउच में पैक करके और उन्होंने डिलीवर कर रखा था ऐसे का ऐसा। बहुत छोटी सी चीज़ है, कहीं भी खो सकती है, हालांकि इतनी कॉस्टली नहीं है, बट फिर भी इसको अगर हम भी रखेंगे तो कॉटन में रैप करके रखेंगे, क्योंकि अगर कॉटन में रैप नहीं किया या पिंक पेपर में रैप नहीं किया तो ये ब्लैक हो जाता है पूरा। और जो मेरी इस टाइप की जितनी भी ज्वेलरी होती है मैं उसको कॉटन में ही रैप करके और बॉक्स में डाल के रख देती हूँ। तो उसमें ये है कि इसकी जो लाइफ है वो थोड़ी सी बढ़ जाती है, इसका जो गोल्डन फिनिश है वो बहुत जल्दी से ब्लैकिश नहीं होता, बहुत जल्दी से ख़राब नहीं होता है। तो ये बहुत अच्छा तरीका है इस तरीके की आर्टिफिशियल ज्वेलरी को संभाल के रखने का और उसकी लाइफ बढ़ाने का। ठीक है, तो चलिए फिर आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलती हूँ आप लोगों से एक नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक सभी को प्यार भरी राम राम।